Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Gas Authority of India Limited GAIL की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। काफ़ी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है because yes यहाँ पर फ्रेशर्स एलिजिबल है, ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं, परमानेंट जॉब आपकी होने वाली है। ऊपर से बताना चाहता हूँ यहाँ पर आपकी सैलरी सीटीसी होने वाली है 18 लैक्स पर एनम। इसका डिस्ट्रीब्यूशन भी प्रोवाइड कर दूंगा ताकि जो स्टूडेंट्स कहते हैं सर जी आप ये सीटीसी कहते हो तो इसका मतलब क्या होता है, आज मैं डिटेल में आपको बताऊंगा क्योंकि गेल के जो अथॉरिटीज़ है उनके तरफ से ये सीटीसी का डिस्ट्रीब्यूशन मुझे मिला है, ठीक है। तो चलिए अब डिटेल में बात करते हैं कैसे अप्लाई करना है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाली है, एवरीथिंग। बट देखो यार ये जो सिलेक्शन है ये गेट 2022 के स्कोर के बेसिस पर होने वाली है, तो अगर आप फिट होते हो ये क्राइटेरिया में तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुंच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो देखो यार यहाँ पर आप देख सकते हो एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग की पोजीशन निकली हुई है, तीन पोजीशन है, एक तो इंस्ट्रूमेंटेशन वालों के लिए, दूसरा है मैकेनिकल, तीसरा है इलेक्ट्रिकल। अब ये ब्रांचेस को देख करके ये मत सोच लेना बस ये तीन है, इसके अंदर और भी डिसिप्लिन्स इन्वॉल्व है तो उसके बारे में आगे बात करेंगे, ठीक है। बट हाँ, गेट का जो स्कोर है वो आयन का या फिर मैकेनिकल का या इलेक्ट्रिकल पेपर का, ये तीन वैलिड होना चाहिए, ठीक है। अगर ये नहीं है तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। अच्छा, अब आगे बात करते हैं यहाँ पर ब्रांचेस और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो एजुकेशन में मिनिमम कह रहे हैं, अगर इसके ऊपर मास्टर्स हो गया तो भी इनको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। बट यहाँ पर bachelor's degree in engineering in IN या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन या फिर इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन या इलेक्ट्रॉनिक्स या electrical and electronics with minimum 65% marks, तब आप एलिजिबल हो। अगर मैकेनिकल के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो बी बीटेक डिग्री होना चाहिए इन मैकेनिकल या प्रोडक्शन या प्रोडक्शन एंड इंडस्ट्रियल या मैन्युफैक्चरिंग या mechanical and automobile with minimum 65% marks. अगर इलेक्ट्रिकल के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो बैचलर्स डिग्री होना चाहिए इन इलेक्ट्रिकल या electrical and electronics with minimum 65% marks. Relaxation मिल जाता है परसेंटेज में अगर आप एस सी एस टी कैंडिडेट हो, बस आपको 60% स्कोर मिनिमम करने होते हैं। चलो अब यहां पर आगे बात करते हैं, अगर आपके पास फुल टाइम कोर्स है तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, अगर फुल टाइम कोर्स नहीं है उस केस में आप एलिजिबल नहीं हो, जबकि almost all the engineers have full time course, कुछ कुछ सैंडविच भी करते हैं उस केस में आप एलिजिबल नहीं हो। अच्छा, यहाँ पर बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया जो मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी डिग्री 2021 या 2022 में आ रही है तब आप एलिजिबल हो, बट अगर आप पास आउट हो बिफोर 2021, यानी अगर आप पास आउट हो इन 2020 या उसके पहले, उस केस में you are not eligible. ये काफी काफी इंपॉर्टेंट है। तो इसका मतलब ये हुआ कि फाइनल ईयर स्टूडेंट्स भी एलिजिबल है क्योंकि इन्होंने पास आउट मांगा है 2021 या 2022। So yes, final year students are eligible. काफी बच्चे कहते हैं सर फाइनल ईयर के बारे में भी बताया करो। अच्छा, यहाँ पर अगला जो है वो एज लिमिट के बारे में है, 26 ईयर्स अपर एज लिमिट दे रखी है, बट आपको अगेन पता है रिलैक्सेशन मिल जाता है for S C S T, OBC and PWD EWS candidates. तो यहाँ पर रिलैक्सेशन के बारे में बताया गया है। चलो अब यहाँ पर एम्यूलमेंट्स के बारे में बात करते हैं, तो यहाँ पर तो कुछ सैलरी के बारे में बताया नहीं है, तो सर जी आपको 18 लाख सीटीसी का कैलकुलेशन कैसे मिला? तो ये देखो यार, आपके सामने ये कैलकुलेशन रखना चाहता हूँ कि बेसिक पे जो है आपका वो 60,000 का होगा। एक सेकेंड में अपना राइटिंग पैड ले लेता हूँ, ठीक है। देखो यार, यहाँ पर आपका जो बेसिक पे है वो बेसिक पे होने वाला है 60,000 का। फिर एचआरए आपको मिलेगा 14,400 का, डियर अलाउंस 12,000 है, कैफेटेरिया अलाउंस 21,000 है, फिर अगेन कुछ और अलाउंसेस है 21,600, तो total monthly income 1,29,000 per month की हो जाती है। तो सालाना अगर आप करो तो 15,48,000 का होता है, बट इसके आगे परफॉर्मेंस रिलेटेड बोनस भी होते हैं जो 2,88,000 अगर आपने बढ़िया परफॉर्म किया है वहां पर, तो टोटल आप 18,36,000 सीटीसी गेन कर सकते हो। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आपको पूरा कैलकुलेशन पता रहे। सो I guess ये पूरी क्लैरिटी मिल गई है कि बेसिक पे क्या होता है, उसका बेनिफिट्स क्या होता है, है ना, और फिर आपको बोनसेस कैसे मिल सकते हैं, ठीक है। तो ये होना, ये पता होना काफ़ी कंपलसरी है, नहीं तो बहुत सारे इंजीनियर्स को पता नहीं होता। खैर आगे लेकर चलता हूँ, यहाँ पर ये परमानेंट जॉब है, फर्स्ट ईयर आपका ट्रेनिंग का होगा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नहीं तो ये सीधा आप लगा लेते हो कि सर जी हमारी सीटीसी इतना है, तो फर्स्ट ईयर आपका ट्रेनिंग होता है, you should perform well in training, तब जाकर के आपकी परमानेंट नौकरी लगती है। अच्छा, यहाँ पर है ना, जब आप आ, बात करते हो सिलेक्शन मेथड में, तो सिर्फ और सिर्फ गेट स्कोर के बेसिस पर सिलेक्शन नहीं है, ये आपको पता होना चाहिए। एक तो गेट स्कोर ज़रूरी है, नेसेसरी है, मैंडेटरी है, और यहाँ पर ये तीन ब्रांच में आपने लिखा हुआ होना चाहिए, I N, mechanical या इलेक्ट्रिकल, ये कोड नेसेसरी है। अच्छा, इसके अलावा ये देखो यार, मैंने पहले ही बता दिए थे इंटरडिसिप्लिनरी, अगर आप I N के थ्रू अप्लाई करना चाहते हो तो इतने सारे बी बी टेक वाले एलिजिबल है। सिमिलरली अगर आप मैकेनिकल में अप्लाई करना चाहते हो तो इतने सारे ब्रांचेस एलिजिबल है, यहाँ पर नीचे भी और आ रहे हैं, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए दो है। अच्छा, यहाँ पर, यहाँ पर बताया गया है कि गेट 2022 स्कोर के बाद शॉर्टलिस्ट किया जाएगा फॉर ग्रुप डिस्कशन या फिर पर्सनल इंटरव्यू, वो होने के बाद मेडिकल टेस्ट भी होता है। यस, ये कोई नहीं बताता है और यहाँ पर दिया भी नहीं है। मेडिकल टेस्ट होता है, वो क्लियर करने के बाद ही आपकी परमानेंट जॉब लगती है। कई बार क्या होता है, आपका पर्सनल इंटरव्यू भी अच्छा जाता है, आपको नौकरी मिल जाती है, बट फिर अंदर मेडिकल टेस्ट होता है, उसके अंदर फेल हो जाते हैं, तो उस केस में आप बाहर हो जाते हो। ऐसे कई बच्चों के साथ हुआ है, so you should make a note of it. बाकी मुझे लगता है सारी चीज़ क्लियर है। गेट 2021 के स्कोर के बेसिस पर कुछ भी नहीं होने वाला है सिलेक्शन, ये पहले इन्होंने क्लियर कर दिया है। बाकी अगर आपको जानना है तो इनकी वेबसाइट यहाँ पर दे रखी है, आप जा करके वहाँ पर विजिट कर सकते हो। ये पीडीएफ की लिंक्स भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो आप वापस से रेफर भी कर सकते हो। मुझे लगता है मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी है इन क्लियर एंड एडवांस, क्योंकि मैं बताना चाहता हूँ एप्लीकेशन अभी से नहीं स्टार्ट हुआ है, it will take some time. मैं स्क्रॉल कर लेता हूँ नीचे ताकि इंपॉर्टेंट चीज़ों पर आ जाऊँ कि गेल की तरफ से यहाँ पर 15 फरवरी को एप्लीकेशन डेट स्टार्ट हो जाएगा। कब तक चलेगा? 16 मार्च तक चलेगा, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। So yes, that's it for today. I hope you have understood each and everything. फिर भी अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। बाकी मेरे ओर से मैंने सारी जानकारी आपको देने की कोशिश कर दी है। So thank you for watching this video. I hope you enjoyed this video. अगर वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसे ही Job Updates के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप till then take care, bye bye for now, see ya.